हलो दोस्तों वेलकम बैक टू नीव वीडियो उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को यमां MT03 का कम्प्लीट डिटेल रिव्यू देने वाला हूँ जी है दोस्तों इस वीडियो में MT03 का कम्प्लीट आपको डिटेल वाकरौन देने वाला हूँ क्या प्राइज आती है क्या इस पेसिपिकेशन है क्या बजट में आप इस बाइक को खरीज सकते हैं सारे चीजे मैं आपको डिटेल्स में देने वाला हूँ आपको यह क्या प्राइस देखने को मिलती है दोस्तों यह आमा की जो MT03 आपको यह एक्सो रूम प्राइस आती है लगबख 4,60,000 चार लाग 60,000 रुपए की दोस्तों आपको यह बाइक जो है एक्सो रूम प्राइस रेखने को मिलती है तो अच्छी यह प्राइस भी इसका कितना जाता तगड़ा गया हुआ है अगर मैं इसकी ओन डूट प्राइस के बारे में बात करूँ दोस्तों तो यह minimum ओन डूट प्राइस जारी होगी लगबख 5,10,000 रुपीस है अच्छी का लिक्विड कुल फोरिश्टोग दीवेसी 4 वोलू सिंगल डूट सेलेंडर जो इंजिन आओ आपको इस बाइक में देखने को मलता है जो डूट सेलेंडर इंजिन आपको बाइक में मिलेगा बात करें power and torque के बारे में दोस्तों ये बाइक maximum बाइक में 42 PS की असपास की power जेनरेट करती है and maximum torque में दोस्तों इस बाइक में आपको लगबख 29.5 की असपास का जो निटमिटन टॉर्क है दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है दोस्तों आपको बता दो इस बाइक में आप लोगों को डूवल सेलेंडर एंजिन मिलता है fuel system में F5 मिलता है जिसे fuel injector कहते है cooling system में इस बाइक में आपको liquid cool जो एंजिन हो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है दोस्तों ये बाइक number of 2 cylinder के साथ में आपको बाइक में 8 volume engine मिलता है पर cylinder 4 volume तो dual cylinder तो 8 volume engine हो जाता है ठीक बोर साइज 48 mm की है इश्रूक साइज 44.1 mm की है बाइक में आपको 6 gear मिलता है साथ मिस में आपको जो sleeper clutch है दोस्तों वो भी आपको बाइक में देखने को मल जाएगा मतलब engine बाइक में बाइक में EBS6 with E29 engine मल जादा है तो बाइक जहर सी बात है MT03 है तो engine तो आपको ऐसा मिलेगा ही मिलेगा काफी powerful engine company ने आप पर provide किया है तो यह तो दोस्तों इस बाइक का complete engine specification चली बात कर लेते हैं दोस्तों अब इस बाइक के mileage and performance के बारे में यह बाइक minimum आपको लबबक 25 तो 30 gaspars का mileage offer कर देती है 0-100 में इस बाइक को लबबक 6 second gas आस-पास के लगता है top speed आपको इसकी भाइक कंपनी क्लेम है 190 km per hour 190 तो भाइक मुझे लगता नहीं यह तो लगता है speedometer error है but I think अगर कंपनी बोल रहे 190 तो हो सकता है कि 190 km per hour हो जाए बात कर लें दोस्तों अभी इस बाइक के front profile में सबसे पहले आपको बाइक में 37 mm के upside down suspension मिलते है which is very premium suspension फ्रेंट में आपको बाइक में 1170 के इसपास के टायर साइज मिलता है प्लस ब्रेकिंग के बात करें दोस्तों इस बाइक में आपको इस बाइक में सबसे पहले लेडी जो डिरल लेट है वो आपको बाइक में देखने को मलती चोटी चोटी जो की बहुत जादा बहतरी लगती है mail light में दोस्तों इस बाइक में आपको single LED जो प्रोजेक्टर लाइट है दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा रहे है आपको कोई doubt नहीं बाइक की जो single LED projector light है भाई बहुत शूपा बै कंपनी ने बहुत अच्छी LED projector light है इस बाइक में use किया हुआ है जो कि प्रस्णाली भाई मुझे बहुत ज़ादा अच्छा लगता है इसकी LED projector light ठीक टनल सिंगल लैप भी आपको इसमें दूस्तों जो है normal LED देखने को मल जाते है अब आते है rear profile में tail light में दूस्तों इस बाइक में आपको LED tail light देखने को मिल जाते है जो कि मुझे एक minus point लगा भाई इतनी बड़ी बाइक है टायर साइज तो at least बड़ा देरा था वाई इस बाइक में थोड़ा साइस बड़ा होना था प्लस रियर में आपको bike में जो tail light है दूस्तों आपको LED tail light देखने को मिलेगा bike में आपको split seat मिलता है one and two two part में company ने seat दिया हुआ है चली बात करने इस bike के speedometer के बारे में दूस्तों speedometer में इस bike आपको fully digital meter हो आपको देखने को मिलेगा जिसे आपको काफी सारे feature देखने को मिलते है like speedometer है takeometer है trip meter है आपको बाइक में देखने को मल जाता है बात करें डिमेन से निंट के बारे में बाइक की जो औरल लेंद दूस्तों टू जीरो नाइन जिरो में की औरल जो वीट है वह सेवन डबल फाइम की है औरल जो हाइट है दूस्तों 1070 mm की है बाइक की seat height 780 mm की है ground clearance 160 mm की है विलबेस 1380 mm का करवेट 167 kg है फिल्टेंग कैपेसिटी 14 लिटर की है प्लस आपको बाइक में full reserve capacity 2.4 लिटर के असपस की देखने को मिल आती है अब दूस्तों ब्रैंड न्यू यमां MT03 का complete specification review अब दूस्तों आप लोग कमेंट देर के जरूर बनाना दूस्तों आप लोग को यह bike कैसी लगी बाइक प्रसली मुझे तो MT03 काफी अच्छी लगी बस मुझे थोड़ा सा प्राइज वो थोड़ा सा जादा लगा है बाकि no doubt bike बहुत premium है बाइक बहुत अच्छी आप इस bike के साथ में जरूर जा सकते हैं अगर आपको एक अच्छी premium bike चाहिए तो आपको कैसी लगी दोस्तों आप नीचे comment section में comment करके जितरू बताना चली मिलते हैं नेक्ट फिरूमें लवी ओल जै इन बंदमात्रम